उस लड़ू में फिश ओयल की बाद उस लड़ू में सुवर के चर्मी के इस्तिमाल की बाद सामने आ लिए प्रश्णिया उड़ता है कि मंदिर में चेरमेन क्रिश्चन क्यों है मंदिर में मुसल्मान और क्रिश्चन क्यों बना जाता है यहाँ पुरी तरह से सनातन धर्व को उपर सड़यंत्र है और यहाँ अपराद छम्य नहीं अच्छम्य अपराद है और इसमें सभी को फासी होना चाहिए नमस्कार दोस्तों तिरुपती मंदीर के प्रसाद में मिलावट की घटना सामने आई है जो कि हिंदू आस्था के साथ खिलवार है इस मंदीर में डेली तीन लाख लड़ू बनते हैं और देश से लेकर विदेश तक पार्सल किये जाते हैं लोग बड़ी आस्था से इस प्रस समाज में जी रहे हैं कि यहां तक हम गिर चुके हैं कि आज मंदीर और मस्जीद तक को भी नहीं छोड़े हुए हैं आप इस डिवेट को पूरा देखिए और आपके जो कमेंट होते हैं जरूर दीजिए शैलेश तिवारी जी एक बातचीत आफसे यह कितना बड़ा और के चर्मी के इस्तेमाल की बात सामया देखिए राकेश जी सबसे पहले मैं आपको पता दूँ कि टीटीडी का जो चेर्मेन व्यक्ति बनाया गया था वाई एसार रेडी के द्वारा जगनमोहन रेडी के द्वारा वह व्यक्ति क्रिश्यन था प्रश्णिया उड़ता है कि मंदिर में चेर्मेन क्रिश्यन क्यों है मंदिर में मुसल्मान क्रिश्यन क्यों बनाया जाता है यहीं से जो है सड़यंत्र दिखाई देता है और जगनमोहन रेडी के सड़यंत्र से ही यह घटना घटा है चेर्मेन जो है वह क्रिश्यन है और उसके साथ साथ जिस संस्ता क वो दिया गया घी 10,000 लिटर प्रते दिन घी का खपत है उस कंपनी का मालिक भी जो है वह तुरुशन है और इसके कारण यह पुरीतर से सनातन धर्म के उपर सड़यंत्र है और यह अपराद छम्य नहीं अच्छम्य अपराद है और इसमें सभी को फासी होना चाहिए चाहे वह पुरुमुख मंतरी जगन मुहंडेडी हो उस मंदिर के चेर्मेन हो अत्वा घी बनाने वाले कंपनी के मालिक हो सब को फासी होना चाहिए और पासी भी छोटी सजा है जिस तरह की घटना 100 क्रोर से जादा हमारे सनातनियों को यह प्रशाद खिलाया गया बीफ और सुगर की चर्वी और मचली इन सब को पुरी तरह से धर्म को नस्ट किया गया है या सिर्फ व्यपार की बात नहीं है या सनातन धर्म को तबाह करने का पुरी तरह से सोची समझी साजिस करता हुआ है एक लाख लड़ू जो है वह राम मंदिर उधाटन पर आया था जिस लड़ू का भोगपुरे भारत के एक एक संत लोग किये थे सब को इस तरह से मैं मैं आगे मैं आगे बढ़ता हूं शुर्ता एक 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 मैं और चाहता हूं आजाए उसके बाद आप इस लोको आगे बढ़ाईए और वो रियेक्शन कॉंडा राजी उगांधी जी का और सर मेरा सवाल सी जरते से मैं पर नहीं जा रहा हूं लेकिन जहां पर एक लाख लोग डेली पहुंच रहा है जहां पर प्रसाइज हंदोस्तान और कि कौने-कौने कोर्यर किया रहा है राम मंदर की प्रावर्ट पर पहुंचे राहर कि मिलावट की बास क्या आप लोगों का एस पर क्योंकि ह्यंद्धेश में यह हिंदू सुसेड़ी है नीस सबी लोगों को बहुत आंदोलन है कि यह प्रशाद कल्टी रूपती हो जाईए उसपिसए हम लोग सोचते हैं होकर कोई है तो टेस्ट करके वो इसमें गलती है तो रिजल्ट आते बट मेरा बात क्या है कि ये कोई चीज है ये प्रसाद तक तयार करने के लिए कोई चीज तिरुमला आते तो इसको तीन दफा का टेस्ट करते वो टेस्ट को पास होने के बाद ये किचन को साते ये कोई ची है इसलिए उनका टैंकर रिजट कर दिया एसी तरह प्रिजट करने वाला टैंक अभी एक बात नहीं ए और पूर्व हमारा गौवर्मेंट और पूर से पूर्व गवर्मेंट भी फॉर्टी टैंज टैंक हो गया क्योंकि टेंडर देते हैं को उद्धको पर्मिश्ण नहीं है ना सब्सक्राइब गलती का माल लेकर तिर्मला में डालने के लिए पर्मिश्ण आई यह टेंडर देने के बाद में अरे आपकी सारी कवाइच का क्या मतलब निक सबको फासी होना चाहिए जेल कारागार से कुछती होगा पैसा देकर सब छुट जाएंगे सबको फासी होना चाहिए अपनी बात पूरी करें मैं क्या बात करता है कि यह बहुत सेंसिबल इस्यू है ठीक है प्रसाद में कोई गलत नहीं है वो गी में है लाब टेस्ट की रि पहला है मैं यह की बात है मै Vaegu को बात है आप चैज और पांच सब्सक्राइब थोड़ा मेरे को समय भी देजिए में मैं कुर्पा करता हूं आपको क्या कि यह कोई है ना कभ टेस्ट कर दिया कोवन टेस्ट कर दिया इसक्रम स्यंपल ले लिए कभ रिजल्ट आया कभ मीडि बतना चाहिए ठीक है प्रेम जैन आप जवाब दें और यह देखिए लैब रिपोर्ट की कॉपी भी हम दिखा रहें स्क्रीन पर अब देख रहे हों कि आपके सामने टीवी हो देखिए इसमें सब कुमार जैन जो इनके सवाल है बतने लड़ों के जाते हैं उस लगद्रों में इस फ्रकार की चर्वी निकलना इस प्रकार के गलतuden कीजों का प्रीयों करना प्रेम जी मैं थोड़ा सा रोक रहा हूं सर आपको ये रिपोर्ट में क्या है नहीं है वो सारी बाते हमने बता दी है कोंड़ा राजीव गादी कह रहे हैं बहुत सारी बाते हैं आप लोग छिपा रहे हैं उनकी बात का जवाब देदी जी फिर में साध्यू संतों के पास जाऊंगा यह साथ इनकी जो मान सिखता है वो बताती है कि यह प्रैटा खाने के लिए और हिंदु सब्सक्राइब के उपर सारी तीन लात लट्टों रोजान राकेश बंते हैं और ज़रा सोच ये ठीक है क्योंकि जैसे खुलासा हुआ है उसके बाद हमारे जो साधू संथ है क्या उनके मन में भी अब इन लड़ू को लेकर कोई सवाल है तो अगर मैं आप से कहूं उमेश पूरी जी कि इस लड़ू को आप खाएं तो क्या आप खाएंगे या पर आपके मन में कोई सवाल आएग किया गया है जो अशम में जिसे समा नहीं किया जा सकता एक महीने पूरुब की घटना है कि मेरे पास तुरुपती बाला जी का प्रशादार मैंने घ्रेंड किया और बहुत साही लोगों को मैंने दिया लेकिन इस घटना के बाद ऐसा लगता है कि पैरोतर्य जमीन हमारी खि विरुद्द कारी शक्तिया उनकी योजना क्या थी वो करना क्या चाह रहे थे वह चिंता की बात है वो छोन बैठे थे और जगन-मोहन-रेटी के शाषनकाल के अंदर वह मुख्य मंत्री जिम्मेदार हो जगन-मोहन-रेटी के शाशनकाल में जो वहां के बॉड का द्यक्ष बनाता है वो क्रिश्चन था एक हिंदू धर्मस्तल पर क्रिश्चन अधिकारी क्यों आया किसी योजना से आया सरकार की जाच में यह खुलासा हुआ किसे बनाया जाता है एक क्रिश्चन को वह हिंदू संस्कृती को कितना जानता है कि आपने उसे इस प्रधान पदपड़ासीन कर दिया वह क्या मैनेज करेगा कहीं न कहीं यह एक सड्यंद्र की और इसारा करता ही है और इसमें पूरी तरह से राजनीती हो रही है आपके क्या वीचार है कमेंट कीजिएगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सेया कर दिजिएगा और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके विल आइकन क्लिक कर लिजेगा कि आगे आने वाले वीडियो का न